तेन क्रेश्री कानुनों की वापसी के बाद अब C.A. और N.R.C. को भी रद्द करने की मांग उठने नहीं है। इसलिएं कानुनों को रद्द कर देने चाहिए। कानुनों को खतम किया जाए जिस तरीके से क्रिशी कानुनों को लेकर ये लंबा अंदोलन चला है और C.A. A. N.R.C. को लेकर लंबा अंदोलन चला है। जिससे मुलक को नुकसान होगा, मुलक के अंदर रहने वालों को नुकसान होगा तो जाहिर सी बात है कि आंदोलन होगा और उसको खतम करने की मांग की जाएगी और सरकार को खतम करने पढ़ेंगे। और अगर जो मुलक के हीद में होंगे और जो है लोगों के हीद में होंगे तो बिल्कुल नहीं कहा जाएगा उनको खतम करने के लिए सरकार बनाएं, मुलक के अंदर रहने वालों के हीद में बनाएं, बिल्कुल कोई भी आवाज नहीं उटेगी उनको खतम करने के तो C.A. NRC से भी ना तो किसी मुसल्मान को फायदा है ना मुलक को फायदा है ना मुलक के अंदर रहने वालों को फायदा है तो हम मानने परधान मंतिर जी से इमांग करेंगे कि CAA और NRC के कानूनों को खतम किया जाए इनको रद किया जाए, मैं ये मानने परधान मंतिर जी से मांग करता हूँ और मैं समझता हूँ का हमारी इन बातों पर मानने परधान मंतिर जी तबज्जो देंगा आप देख रही है उनलेख निउस, हर खबर पर पैनी नजर